हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप ज्योतिष दिशा सत्य की राह, सुबह सुबह की पावन वेला में आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. आपको मैं जगाता भी हूं और आपको तैयार भी करता हूं एक नए जोश के साथ, एक नई उम्मीद के साथ, एक नई दृढ़ता के साथ जीवन के पथ पर आगे बढ़ने के लिए। हम आप एक हो जाते हैं जब ऐसे अवसर पर हम आप एक साथ जुड़ते हैं। हमारे आपके सामने बस एक ही लक्ष्य रहता है, जीवन को जिंदा दिली से जीना है। इसके अलावा कोई और लक्ष्य सामने नहीं बचता है। एक बहुत बड़ा मैटर हर किसी के लिए होता है उसका सौंदर्य, उसकी सुंदरता। सुंदरता के साथ आकर्षण होता है क्योंकि शुक्र और चंद्रमा का कनेक्शन होता है। लेकिन जिनके जन्मांक में ये दोनों ग्रह अच्छी अवस्था में नहीं होंगे उसके अंदर विकर्षण आ जाता है, सौंदर्य भी प्रकृति छीन सी लेती है। तो आज आठवीं शक्ति से हम आप मिलकर ऐसा वरदान पाएंगे कि और सौंदर्य में चार चांद लगाएंगे। ये बिल्कुल तत्कालीन शोध हम आप तक पहुंचा देंगे अभी। दिव्य ब्रह्मास्त्र, अद्भुत प्रयोग, आहा, आप सोच भी नहीं सकते हैं वो प्रयोग लाया हूं तर्क के साथ, एक्सक्लूसिवली एस्ट्रो फ्रेंड के माइंड का करिश्मा, मां सरस्वती का आशीर्वाद। तो आज ये खास हमारा विषय रहेगा जो आप तक हम बस थोड़ी ही देर में पहुंचाने वाले हैं। तो चलिए अब बात करते हैं आज के पंचांग की और ग्रहों की और भी बहुत कुछ। आश्विन माह शुक्ल पक्ष अष्टमी तिथि, चंद्रमा मकर राशि में, नक्षत्र उत्तराषाढ़ है, इसका स्वामी सूर्य है और सूर्य की महादशा में आज का सूर्योदय है।
योग सुकर्मा तदनुसार दिनांक 17 अक्टूबर दिन बुधवार। बुधवार को राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा, दोपहर 12 बजे से लेकर के एक बजकर तीस मिनट तक। इसमें कोई भी नया और शुभ काम का आरंभ नहीं करना चाहिए, अन्यथा काम बिगड़ जाते हैं। और गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर क्या सुबह दस बजकर तीस मिनट से बारह बजे तक। सारे शुभ काम बना सकता है, कर लीजिएगा जो करना है, अच्छा समय होता है। बढ़ते आगे आज के ग्रहों की चर्चा और उसके बाद खास जानकारी राशिफल। सूर्य कन्या में बुध शुक्र तुला राशि में, बृहस्पति वृश्चिक में आ चुके हैं, धनु राशि में शनि, मंगल चंद्रमा केतु मकर राशि में, राहु कर्कस्थ रहेगा, कर्क राशि में सुशोभित होता रहेगा। और आज की महादशा के स्वामी हैं सूर्य। उत्तराषाढ़ नक्षत्र के द्वितीय चरण में चंद्रमा के संचरण से ये संयोग बनता है। तो चलिए सबसे पहले बताते हैं मेष वालों के लिए कि आपका दिन आज का कैसा बीतेगा। और हाँ, एक जानकारी आप सबके लिए थोड़ी देर में बताएंगे भी। मेष वालों को आज कोई गुड न्यूज मिलने वाली है। आज मेष राशि वालों के लिए रुके धन की प्राप्ति के भी संकेत बने हुए हैं। पिता का साथ आज बना रहेगा। आज कहीं नई जगह पर एडमिशन आदि के विषय में विचार कर सकते हैं आप। अगर आपकी राशि मेष है तो आज प्रशासनिक मामलों में भी आपको मजबूती मिलने वाली है। आज मान सम्मान की प्राप्ति होगी। धन संपदा आपको जरूर प्राप्त होगा। अगर आपकी राशि मेष है तो आपका प्रभाव आज हर प्रकार से पॉजिटिव दिखेगा। नई नौकरी के लिए प्रयास कर सकते हैं, आज सफलता मिल सकती है। अगर आपकी राशि मेष है तो आज क्या करना चाहिए आपको? आज खुद कदम बढ़ाइएगा टूटे रिश्तों को जोड़ने के लिए। क्या नहीं करना चाहिए? आज अपने राज किसी को ना बताइएगा। नारंगी रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। वृषभ राशि, विवादों से मुक्ति का दिन कहा जा सकता है। आपका प्रभाव आपके शत्रु पक्ष पर भी दिखेगा। बेहद सकारात्मक सोच के साथ आज दिन की शुरुआत करेंगे। पेंडिंग काम बन जाएंगे। आज राजनीति के क्षेत्र में आपका दबदबा कायम होगा। शिक्षा में भी आज अच्छे संकेत हैं। आज वृषभ राशि वालों के लिए वाहन सुख भी है। क्या करना चाहिए आज? आज अपना धन का इस्तेमाल करना चाहिए। क्या नहीं करना है? अपना काम दूसरों पे नहीं थोपना है। ग्रे कलर शुभ है, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य साथ देगा। मिथुन राशि, कार्य क्षेत्र में उन्नति प्राप्त होगी। आज कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है। शिक्षा में लिया गया निर्णय सफल होने वाला है। मिथुन राशि वालों को आज दोस्ती में बहुत सोच समझकर कदम बढ़ाना होगा। अगर आपकी राशि मिथुन है तो आज जमीन जायदाद के विवाद से मुक्ति के रास्ते निकाल सकते हैं। आज मिथुन राशि वालों को दोस्ती में थोड़ा सा सावधान रहना होगा। क्या विशेष करें आप? आज स्वयं से निर्णय ले सकते हैं। क्या नहीं करना है मिथुन वालों को? पिता से विवाद आज नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए काला, भाग्य प्रतिशत 55, 55। कर्क राशि, ज्यादा उछलने की आवश्यकता नहीं है। चंद्र मंगल केतु की दृष्टि आज बड़बोलेपन से नुकसान करा सकती है। वाणी से आज किसी के हृदय को आप छलनी कर सकते हैं। बाप रे बाप, सावधान रहिएगा। अगर आपकी राशि कर्क है तो आपके अंदर आज का चुंबक जग जाएगा, कोई खींचा चला आएगा। क्या विशेष करना चाहिए? सावधानी से किसी को करीब आने दीजिएगा, जल्दीबाजी नहीं। क्या नहीं करना है आज? आज किसी को उधार नहीं देना है। बादामी रंग शुभ, पैंसठ प्रतिशत का भाग्य है। सिंह राशि, कुछ विशेष कार्य संपन्न हो जाएंगे आज। रुका पेंडिंग पड़ा काम भी आज चल निकलेगा। सिंह राशि वालों का आज बहुत अच्छा प्रभाव दिखाई देगा। अगर आपकी राशि सिंह है तो निस्संदेह आपके लिए अनुकूल समय कहा जा सकता है।
सिंह राशि वालों के लिए आज के दिन मित्रता में कुछ विशेष लाभ पाने वाला भी दिन कहा जाएगा। कॉन्ट्रैक्ट की स्थिति निश्चित रूप से संतोषजनक होगी। क्या विशेष करना चाहिए आज आपको? अगर आपकी राशि सिंह है तो आज निर्णय ले सकते हैं स्वयं से। क्या नहीं करना है, दूसरों को ना सुनने की भूल नहीं करना है। आज दूसरों को सुनिएगा। लाल रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि, निश्चित रूप से दोस्ती के साथ आज दगा हो सकता है। चंद्रमा पंचम में आने के साथ ही आपको सेल्फिश बनाता है। आज का दिन थोड़ा मानसिक यातना का हो सकता है। कार्यक्षेत्र में भी बड़े तनाव की स्थिति से आज गुजरना पड़ सकता है। कन्या राशि वालों को आज धन के विषय में सोचना चाहिए, मेहनत के साथ उसका प्रतिफल भी देखना चाहिए। क्या विशेष करें आज? आज बड़ों की सलाह जरूर मानें। क्या नहीं करना है, इधर की उधर मत करिएगा। स्लेटी रंग शुभ है, अड़तालीस प्रतिशत का मध्यम भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, नई नौकरी की सौगात आज मिल सकती है। आज हो सकता है कि आपका श्रम एकदम से सार्थक दिखाई दे। आपने मेहनत किया, आपको उसका फल मिला। प्रशासनिक रूप से आज मजबूत फील करेंगे। दिल आज खुश रहेगा, अंदर से आज प्रसन्न रहेंगे। तुला वाले राजनीति में भी विशेष उन्नति करने जा रहे हैं आज। आज लोन सैंक्शन हो जाएगा। किसी मित्र से कोई मदद लेने के लिए विचार किया था तो वो भी आज संभव है। और सबसे बड़ी बात, मैरिड लाइफ को आज सेव करने में आप कामयाब होंगे। क्या विशेष करना चाहिए? आज भोजन करके घर से निकलिएगा। क्या नहीं करना है? आज स्त्री के साथ उलझना नहीं है। हरा रंग शुभ, पचपन प्रतिशत का भाग्य साथ देगा। वृश्चिक राशि, बृहस्पति का प्रभाव दिखने लगा है, व्यक्तित्व में निखार आने लगा है। लोग आपको पूछने लगे हैं, आपके बारे में सोचने लगे हैं। अरे वृश्चिक वालों, अचानक ये क्या हो गया? बहुत अच्छा हुआ है। You should feel very positive if you are Scorpions. आपके लिए तो मैं एक अलग से वीडियो बनाने वाला हूं, देखिएगा, आज ही बना देंगे।
वृश्चिक वालों के लिए क्या विशेष करना चाहिए? अंदर से खुश रहना चाहिए। क्या नहीं करना है? बहुत ज़्यादा दूसरों को नहीं देखना है। सफ़ेद रंग शुभ है, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। धनुराशि, आज प्रशासनिक अमला आपके विरुद्ध खड़ा दिखाई देगा। आज आप परेशान हो सकते हैं। किसी भी तरह के पचड़ों में आज नहीं पड़ना है आपको। कहीं पर कोई भी झगड़े का रूप बनता दिखे तो हट जाइए आप वहां से। आज धनु राशि वालों को किसी भी तरह के पुलिस केस वगैरह में भी आज न उलझिए तो बेहतर है। दाम्पत्य जीवन की स्थिति भी आज थोड़ी सी गड़बड़ दिखाई दे रही है। क्या विशेष करना चाहिए? अगर आपकी राशि धनु है तो सोच समझकर फैसला देना है। ध्यान दीजिएगा, किसी को बहुत सोच समझकर फैसला दीजिएगा, फंस सकते हैं। क्या नहीं करना चाहिए? आज खुद वाहन नहीं चलाना चाहिए। शुभ रंग धनु राशि वालों के लिए बैगनी, भाग्य प्रतिशत 65। मकर राशि, नई जगह एडमिशन आज हो सकता है। आज दोस्ती में बहुत कुछ मिलने वाला है। आज कई नए दोस्त भी आपके करीब आने वाले हैं। आज आपका नया अफेयर शुरू हो सकता है। गलत नहीं है, भाव अगर पवित्र हो। कुछ लोग कई बार कहते हैं आप इस विषय पर क्यों बोलते हैं? मेरा सबसे फेवरेट विषय है, क्योंकि ये जोड़ता है। मकर राशि, बहुत अच्छा प्रभाव आपका आज बनने वाला है। नई नौकरी के संकेत हैं। पिता के स्वास्थ्य पे चला रहा खर्च रुक जाएगा। आज गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए कुछ विशेष खुशखबरी आ रही है। अविवाहितों के लिए आज शादी के संकेत दिखाई दे रहे हैं। विवाह आज तय हो सकता है। लड़का लड़की दिखाने का कार्यक्रम आज रखा जा सकता है। आज घर में कोई नया मेहमान भी आ सकता है। मकर वालों के लिए दिन खुशियों भरा रहेगा। क्या विशेष करना है आपको आज? आज दोस्त के साथ कहीं आउटिंग पे जा सकते हैं। क्या नहीं करना है? आज अपना धन दूसरों को नहीं बताना है कि आप इतना पाते हैं। लाल रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों के लिए कई प्रकार की उलझनें आज थोड़ा सा परेशान करेंगी। मानसिक रूप से आज आप विचलित रह सकते हैं, क्योंकि आपकी बारहवीं में तीन तीन ग्रह खींच रहे हैं, आपकी शक्तियों को कम कर रहे हैं। तो आज ज़्यादा मेहनत करके कम पाने का संकेत कुंभ वालों के लिए बन रहा है।
विदेश जाया जा सकता है, विदेश से शुभता की प्राप्ति यहाँ पर दिखाई दे रही है। अगर आपकी राशि कुंभ है तो आपके लिए आज का दिन प्रभावशाली रहेगा। आज दोस्त से मदद मिलेगी, मदद ले सकते हैं। वैवाहिक जीवन में खुशियों की बरसात हो रही है। अगर आपकी राशि कुंभ है तो आज आपका प्रभाव दुश्मन पर भारी पड़ेगा। क्या करना चाहिए? आज फैसला ऑन the spot लीजिएगा, खुद पे भरोसा करिएगा। क्या नहीं करना है? आज बाहर किसी के घर का खाना नहीं खाना है। काला रंग शुभ, 75% का भाग्य आपके साथ है। मीन राशि, मीन राशि वालों के लिए आज का दिन बेहद खुशी भरा रहेगा। आज हो सकता है कि आपका प्रभाव सामने दिखाई दे। आज नई जगह पर जा सकते हैं, एडमिशन का योग है। अगर आपकी राशि मीन है तो आज किसी बुजुर्ग के साथ कुछ व्यवहार में सावधानी बरतिएगा। क्या विशेष करना चाहिए आज? आज किसी जरूरतमंद को खाना खिला दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज बड़बोला पर नहीं दिखाना है। ऑरेंज कलर शुभ, 65% का भाग्य आपके साथ है। तो चलिए जानते हैं अब आज की सक्सेस की और उसके बाद आज का ब्रह्मास्त्र सक्सेस की आज की। एक लौंग अपने पास रख लीजिए, पूरे दिन अपने पास रखे रहें और शाम को इसे आप खा लीजिएगा। यही आज का सक्सेस की रहेगा। आज के पूरे दिन को आपके लिए फेवरेबल बनाने वाला सक्सेस की। अब आज का भाग्याक्षर, लेकिन अगर आप कहीं से भी अपने सौंदर्य को लेकर के आशंकित चिंतित थे तो आज बहुत बड़ा ब्रह्मास्त्र आप तक पहुंच रहा है। बस थोड़ा सा इंतजार। पहले आज का भाग्याक्षर। मेष झ अक्षर, वृषभ ठा, मिथुन खा अक्षर, कर्क ला, सिंह ता अक्षर, कन्या पा, तुला ना अक्षर, वृश्चिक बा, धनु ज अक्षर, मकर का, कुंभ पा अक्षर और मीन वा। 24 घंटे के लिए ये अक्षर अपने पास एक सादे कागज में लपेट कर रख लेना है। बस इतना सा करिए, लाभ उठाइए। चलिए चलते चलते जान लेते हैं आज का महाशुभ दिव्य चमत्कारी अद्भुत ब्रह्मास्त्र।
तो सौंदर्य की वजह से कई बार आपका आत्मबल, आपका कॉन्फिडेंस एकदम से लड़खड़ा जाता है। बाह्य सौंदर्य एक ऐसा चमत्कारी प्रयोग आज हम बता रहे हैं, फौरन लिखना शुरू कर दीजिए, जिसका असर 9 दिन में दिखना ही है। एक पानी वाला नारियल ले लीजिएगा, नोट करिए, स्क्रीन पर भी है। उस पर 9 जगह है सिंदूर की बिंदी रखिएगा और फिर इसे एक थाली में रखकर उसके ऊपर लाल कपड़ा डाल दीजिएगा, रुमाल, और फिर दीपक जलाकर बैठ जाइए और दीपक के किनारे से ऐसे अपनी हाथ, अपना हाथ ऐसे करिए। उस दीपक की लौ से हाथ की गर्मी जब बढ़ने लगे तो फिर इसे अपने चेहरे पर ऐसे रख लीजिएगा, ऐसे। और फिर 9 मिनट तक इसे करने के बाद नारियल को कपड़े सहित उठाइए और अपने चेहरे से 7 बार छूकर और फिर नारियल पूजा स्थान पे रख दीजिए, उसी थाली में रख दीजिए। अगले दिन फिर सेम टाइम पर रिपीट करिएगा। तो इस तरह से आज से शुरू होकर माँ महागौरी की कृपा से 9 दिन लगातार करने के बाद इस नारियल को कहीं प्रवाहित कर दीजिएगा। अगर जल प्रवाह की सुविधा न हो तो ऐसे में किसी भी मंदिर आदि में इसे छोड़ आइएगा। शुक्रिया, धन्यवाद, प्रेम बनाए रखिएगा। और हाँ, आगामी 19 तारीख को पति पत्नी का डिस्प्यूट ख़त्म करने की अदालत लगेगी। क्या है ये अदालत, जानने के लिए कॉल करिए हमारे जो नंबर्स चल रहे हैं उस पर, या आप व्हाट्सएप भी करके जानकारी ले सकते हैं। समस्त मैरिड पर्सन्स, नमस्कार, श्री कृष्ण, श्री राधे। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।